अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बकरीद स्पेशल भुना Keema Kaleji की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं बहुत इजी तरीके से और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। Keema Kaleji बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम kaleji ले लिया, यानी हाफ के जी kaleji ले लिया। इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने का तरीका अगर आपको देखना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। थोड़े बड़े बड़े पीसेस में लिए मैंने kaleji, आप जैसे चाहें वैसे ले सकते हैं। आप 250 ग्राम हमने यहाँ पर keema लिया है और थोड़े से फैट के साथ लिया है, इससे बहुत टेस्टी बनता है। अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर एक बेसिन ले लेना है, आप जिसमें बनाना चाहें उसमें बना सकते हैं। 100 ग्राम हमने यहाँ पर ऑयल ऐड कर लिया है, ऑयल को गर्म कर लेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे एक तेज़पत्ता। हम कोई साबुत मसाले जो हैं खड़े मसाले वो ऐड नहीं करेंगे, उससे इतना अच्छा फ्लेवर नहीं आता। सिर्फ तेज़पत्ता ऐड किया है। थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे कुछ सेकंड के लिए। अब देखिए, अब यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिसको हमने स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। एक मिनट फ्राई करेंगे, फ्लेम को हाई रखेंगे। और यहाँ पर लिया हमने 10 से 12 लहसुन की कली, इसको बारीक बारीक कट कर लिया है। एक इंच का अदरक का टुकड़ा जिसको जूलियंस में कट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे। और हमने यहाँ पर पांच हरी मिर्च लिए, इसको बारीक बारीक सा कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। अब इनको करना है हमें फ्राई। तो प्याज को हम हाफ कुक करेंगे, मतलब बिल्कुल गोल्डन फ्राई नहीं करना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट लग जाएंगे इस तरह से प्याज को हाफ कुक करने में। पिंकिश हो गए हैं प्याज, बस इसी तरीके के हमें चाहिए। तो अब इसमें ऐड कर देना है हमें keema, तो हम यहाँ पर keema ऐड कर देंगे और इसको हमने भूनना है एक से दो मिनट के लिए। तो अगर अभी तक आपने इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए keema को हमने यहाँ पर एक मिनट भून लिया है, एक मिनट हो चुका है भूनते हुए। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम kaleji। तो यहाँ पर हम kaleji ऐड कर देंगे, मिक्स करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और तीन मीडियम साइज़ के हमने टमाटर लिए हैं जिसको इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। अब इनको भूनना है हमें, तो मिक्स कर लेंगे, भूनेंगे। फ्लेम को अभी हमने हाई किया हुआ है। तो देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें पाउडर मसाले जाएंगे। तो हमने यहाँ पर टू टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। वन टीस्पून नमक, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से कलर अच्छा आता है। तो देखिए यहाँ पर पाउडर मसाले मिक्स करेंगे और अच्छे से भूनेंगे मसालों को।
तो बहुत अच्छे से आप हाई फ्लेम पर भून लीजिएगा। ये देखिए, रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि बकरीद से रिलेटेड जो भी रेसिपी है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब यहाँ पर थ्री टेबल स्पून हमने दही ऐड कर लिया है, क्योंकि Keema Kaleji बहुत अच्छे से भुन चुके थे, हमने हाई फ्लेम पर भून लिया था। उसके बाद हमने कीम दही ऐड किया है। अब दही को अच्छे से मिक्स करना है। हमने इसमें अभी पानी ऐड नहीं करेंगे बिल्कुल भी, क्योंकि जो दही डाला है वो पानी रिलीज़ करेगा तो उसी में ये पकेगा। अब देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसको कवर कर देंगे, फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए आप पकने के लिए छोड़ दीजिए और बीच बीच में आप इसको चेक भी करते रहिए। तो यहाँ पर देखिए 15 से 16 मिनट हो चुके थे, यहाँ पर हमने खोल कर देख लिया है और कीमा यहाँ पर अच्छे से भुनने लगा। ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है। तो इसी तरीके का हमें भुना हुआ कीमा चाहिए। अब इसमें ऐड करना है हमें कसूरी मेथी। तो यहाँ पर मैं वन टेबल स्पून कसूरी मेथी ऐड कर दूँगी, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब ऐड करेंगे इसमें वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और एक मुट्ठी कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर देंगे। बस अच्छे से सभी चीज़ों को हमने यहाँ पर मिक्स करना है। और फ्लेम को हमने अभी हाई किया हुआ, हाई फ्लेम पर ही अच्छे से भून रहे हैं, क्योंकि जितना अच्छा हम भूनेंगे ना उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब देखिए इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हमने जो मसाले वगैरह इसमें अभी ऐड किए हैं अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। तो हाफ कप पानी ऐड कर कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हमने कवर करना है। फ्लेम को लो कर दीजिए। लो फ्लेम पर हमने पाँच मिनट के लिए पका लेना है। उसके बाद आप फ्लेम बंद कर दीजिए। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके थे, फ्लेम को बंद कर दिया था मैंने और ये हमारी Keema Kaleji बनकर तैयार हो चुकी है, एकदम मसालेदार चटपटी सी। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर हम इसको सर्व कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी है, तो ट्राई करना तो बनता है इस रेसिपी को। और जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो यहाँ पर मैं आपको देखिए तोड़कर दिखाऊंगी, बहुत अच्छे से कुक हुई है, बहुत अच्छे से गली है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।